दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी जो आप सभी का पिट्टी की टेस्ट चल रही है, मतलब दौड़ चल रहा है, जैसे ही दौड़ ख़त्म होगा तुरंत ही आप लोगों को DOCUMENT VERIFICATION के लिए बुला लिया जाएगा, जो कि टेंटेटिव दस डेट है टेंथ फरवरी ऑनवर्ड। टेंथ फरवरी से सभी का DV के लिए भी कॉल आ जाएगा। तो इसके लिए आप सभी को जो जो डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी उस सभी को तैयार रखना काफ़ी ज़रूरी है। इस वीडियो में आप बने रहिए ताकि आपको एक एक चीज़ की जानकारी मिल सके कि आपको DOCUMENT VERIFICATION के समय आपको किस किस DOCUMENT की रिक्वायरमेंट होगी और किस फॉर्मेट में होगी। सभी फॉर्मेट को भी हम इस वीडियो में डिटेल्स से डिस्कशन करेंगे, तो इस वीडियो को आप अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को हम अब शुरू करते हैं। हम लोग आ जाते हैं जो आरआरसी का नोटिफिकेशन था उसमें क्या-क्या मांगा गया है उसी के हिसाब से हम आप लोगों को बताएंगे। तो आप सभी को जितने भी डॉक्यूमेंट्स डिमांड किया जाएगा सभी का ओरिजिनल कॉपी होना चाहिए। तो सभी डॉक्यूमेंट्स का ओरिजिनल कॉपी, उसके साथ उसका दो सेट जो है फोटो कॉपी उसका करवा करके उसका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। तो एक तो हो गया आपको ओरिजिनल जो भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी जो कि आगे मेंशन्ड है, और उसका दो सेट जो है उसका फोटो कॉपी करवा के उस पर सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। और कुछ कुछ जोन क्या करता है जिसमें मेंशन भी कर दिया यहाँ पर कि उसको आपको कह देगा कि उसके साइट को ओपन किया जाएगा और उस साइट पे आपको अपलोड भी करना होता है। तो ये सभी जोन में नहीं है, उस जिस जोन में डिमांड किया जाएगा तो उसमें आप लोग अपलोड कर दीजिएगा, ठीक है। और है आगे कि all the certificate should be in either English और हिंदी ओनली। मतलब आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पास, जो भी सर्टिफिकेट हैं, चाहे वो मैट्रिक को हो, ओबीसी हो, एससी एसटी डब्ल्यू एस certificate हैं, तो या तो वह हिंदी में होना चाहिए या फिर इंग्लिश में। अगर इन दोनों लैंग्वेज, लैंग्वेज के अलावा कोई भी लैंग्वेज में आपका डॉक्यूमेंट्स है तो क्या करना है, उसका सेल्फ अटेस्टेड ट्रांसलेटेड वर्जन लेकर के आना है। मतलब उसका आप हिंद जो अगर मान लेते हैं किसी का उर्दू में है तो उर्दू से उसको आप हिंदी या फिर इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उसको सेल्फ अटेस्टेड करके जो प्रोस्क्राइब्ड फॉर्मेट होगा उसमें आप ला सकते हैं। उसके बाद एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन यहाँ पर है कि no additional time will be given to the candidate not procuring their original certificate on the date of their document verification and candidate of the such candidate is liable to be cancelled. मतलब अगर कोई भी कैंडिडेट के पास जब DV होगा और DV के समय आपके पास अगर किसी भी तरह का कोई सर्टिफिकेट अवेलेबल नहीं है तो आपको कैंडिडेचर कैंसिल भी किया जा सकता है। तो आपको अभी से ही सारे DOCUMENT के लिए अप्लाई कर दें और आपको आपके पास सारे DOCUMENT होने चाहिए, क्योंकि आपको जैसे ही पीटी होगा बहुत जल्द ही आपके पास पीटी के, के बाद DV के लिए कॉल आ जाएगा। तो चलिए उसके बाद है कौन-कौन सा DOCUMENT हमें चाहिए, इस नोटिफिकेशन में मेंशन है, उसके हिसाब से आपको हम बताते हैं। तो ये documents जो हैं, फर्स्ट DOCUMENT है हमारे पास जो दिया गया है मैट्रिकुलेशन या हाई स्कूल सर्टिफिकेट, मतलब मैट्रिक का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। किस लिए? क्योंकि ये एज प्रूफ के वेरिफिकेशन के लिए आपके पास मैट्रिक का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आपको मैट्रिक का सर्टिफिकेट लेकर के जाना है। सेकेंड में कहा गया है N C V T, N T C, N A C, S C V T. देखिए सर्टिफिकेट एज एप्लीकेबल ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने आई आई सॉरी I T I से डाला है। जो I T I डाला है उनके लिए ये DOCUMENT लेकर के जाना है, मतलब I T I का सर्टिफिकेट उन लोगों के लिए लेकर के जाना है। उसके बाद अगर S C S T category से हैं तो S C S T category को Annexure 1 के जो इसके नोटिफिकेशन है, जो आरआरसी के नोटिफिकेशन है, Annexure 1 में जो, जो फॉर्मेट है उसी फॉर्मेट में आपको लेके जाना है। मैं लास्ट में दिखा दूँगा Annexure 1 में किस तरह का फॉर्मेट है, वैसे इसी नोटिफिकेशन में है, तो आपके पास अगर नोटिफिकेशन है तो वहाँ से आप Annexure 1 देख सकते हैं। इसे हम इस वीडियो में Annexure 1 भी दिखा देंगे। फोर्थ DOCUMENT है OBC non creamy layer certificate as per the Annexure 2। Annexure 2 के हिसाब से आपको सर्टिफिकेट, ओबीसी सर्टिफिकेट अगर नॉन क्रीमी, क्रीमी लेयर में है तो आपको बनवा के लेके जाना है। उसके साथ ही ओबीसी वालों के लिए की और है Annexure 2A एक डिक्लेरेशन है, उस डिक्लेरेशन को भी आपको प्रिंट निकलवा करके भ-, भर के ले जाना है। अगर कोई कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में भरे हुए हैं, ई डब्ल्यू एस, तो Annexure 3 के हिसाब से आपको अपना सर्टिफिकेट ई डब्ल्यू एस का। अब देखिएगा एक चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट इस, इसमें मेंशन्ड है कि no additional time will be given to the candidate not producing their original certificate on the date of their document verification and the candidate of the such candidate is liable to be cancelled. मतलब अगर आपको जो जिस डेट में आपका DV होगा उस डेट DV में अगर आपको जो डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है, अगर वो डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है उस कंडीशन में आपका कैंडिडेचर कैंसिल भी किया जा सकता है, इसमें साफ-साफ मेंशन्ड है। तो ध्यान रखना है, जिस भी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी आपके पास DV के समय अवेलेबल होना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी हमें, उसको इसके हिसाब से देखते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है। तो पहला डॉक्यूमेंट जो है हमारा वह है मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट या फिर हाई स्कूल सर्टिफिकेट जो कर सकते हैं, या फिर इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट। इस सर्टिफिकेट का काम क्या होगा, डेट ऑफ बर्थ का आपको वेरिफिकेशन के लिए आपका जो मैट्रिक का यानी टेंथ का सर्टिफिकेट जो कि आपके स्कूल में अवेलेबल होगा वहाँ से निकलवा सकते हैं। अभी तक अगर नहीं निकलवाए हैं तो, तो वह सर्टिफिकेट चाहिए आपको डेट ऑफ बर्थ के वेरिफिकेशन के लिए। और ये इसका जो है मदर और फादर के नेम को भी आपका वेरीफाई इस डॉक्यूमेंट से किया जाएगा। उसके बाद है second document N C V T, N T C, N A C और C S V T certificate as applicable. मतलब अगर कोई स्टूडेंट I T I से अप्लाई किए होंगे तो उसके लिए I T I का सर्टिफिकेट भी चाहिए। तो जो कैंडिडेट अगर I T I से अप्लाई किए हैं तो आप I T I का सर्टिफिकेट भी साथ में ज़रूर रख लें। उसके बाद थर्ड नंबर पे है S C S T candidate वालों के लिए कि S C S T certificate चाहिए Annexure 1 के फॉर्मेट में। Annexure 1 के फॉर्मेट में इस नोटिफिकेशन में दिया गया Annexure 1 का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, तो उसी फॉर्मेट में आप ज़रूर बनवा करके लेकर के जाएं। उसके बाद फोर्थ नंबर पर है O B C N C L, मतलब O B C non creamy layer student के लिए Annexure, Annexure जो है Annexure 2 में आप लोगों को लेकर के जाना है और वह एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। आपको यहाँ पर मेंशन कर दिया not older than 1 year from the date of, of the document verification. एक साल से ज़्यादा पुराना आपको डॉक्यूमेंट यानी ओबीसी के सर्टिफिकेट को नहीं लेकर के जाना। ओबीसी स्टूडेंट के लिए Annexure 2A भी है, इसी नोटिफिकेशन में मिल जाएगा आपको कि उसका एक डिक्लेरेशन है, वो भी आपको प्रिंट आउट करवा के उस पर साइन ऑन करके ले करके जाएं। उसके बाद है ई डब्ल्यू एस, जो कि Annexure 3 में जो कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस से अप्लाई किए हैं तो उसको Annexure का फॉर्मेट नंबर 3 में आपको उसी फॉर्मेट में बनवा करके ले करके जाएं। उसके बाद है सेवेंथ नंबर में ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट जिन्होंने अपना फी में इजेक्शन लिया होगा, इजेक्शन लिया होगा ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से, तो उसको ई डब्ल्यू ईडब्ल्यूसी कैंडिडेट के लिए Annexure थ्री ए का फॉर्मेट होगा, उसमें आप ले करके जाएं। उसके बाद है सेवन्थ नंबर हो गया आपका। सेवन्थ के बाद आप चलते हैं नेक्स्ट पे, तो है आपका income certificate of the examination, ये तो हो गया। उसके एट नंबर है, अगर कोई माइनॉरिटी में है तो माइनॉरिटी का Annexure नंबर फोर्थ में दिया गया है, उसके हिसाब से आपका लेकर के जाना है। उसके बाद है अगर कोई कैंडिडेट एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में आते हैं तो वहाँ से डिस्चार्ज सर्टिफिकेट, जहाँ से भी वह जॉब पहले करते थे तो वहाँ से एक डिस्चार्ज सर्टिफिकेट मिलेगा, उस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट को लेकर के जाने हैं। उसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद है हमारा टेंथ नंबर पे medical certificate for the person with benchmark disability, मतलब P W B D category में जो भी कैंडिडेट आते हैं तो उन सबको annexure five A, annexure five B, annexure five C, जिस भी कैटेगरी में आते हैं तो उसके कैटेगरी के हिसाब से सभी तक तीन तरह का Annexure दिया गया है, तो सभी को जिस कैटेगरी में आएंगे वो अपने हिसाब से उस Annexure को लेकर के जाने होंगे। उसके बाद है एलेवेंथ नंबर पे self declaration for the ex serviceman as per the annexure number seven, annexure seven है उसमें से उसी के हिसाब से सेल्फ डिक्लेरेशन आपको देने हैं। उसके बाद ट्वेल्थ नंबर पर है एनओसी फ्रॉम the सर्व जो सर्वाइविंग एम्प्लॉय है with the date of the appointment from the current employer, जो कि कोई सर्विस कर रहे हैं तो उसको भी उस जॉब को छोड़ना है और ग्रुप डी में आने हैं तो उसको एनओसी की ज़रूरत पड़ेगी। जो करंट एम्प्लॉयर है उसमें डेट मेंशन होना चाहिए किस डेट पे उनका अपॉइंटमेंट उस कंपनी में हुआ था, तो वहाँ से एक एनओसी की उनको भी ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद है एनओसी, अगर कोई सर्विसिंग जो डिफेंस में जॉब करते हैं वो अगर करंट में सर्विस कर रहे हैं तो कब से छोड़ रहे हैं उस जॉब को, तो उस जॉब से भी एनओसी की आपको ज़रूरत पड़ेगी, जो कब उस जॉब से डिस्चार्ज हो रहे हैं वो डेट मेंशन होना चाहिए। उसके बाद है फोर्टीन नंबर पे अगर कोई कैंडिडेट अपना नाम चेंज करवाया है तो उनको गजट नोटिफिकेशन में नाम जो दिए होंगे तो उस वो चाहिए, या फिर एनी लीगल डॉक्यूमेंट अगर हैं तो उनके पास मेंशन पास सेक्शन पास पॉइंट वन पॉइंट सेवन मेंशन है तो उसके हिसाब से वो चीज़ को ज़रूरत पड़ेगी अगर कोई नाम अपना चेंज करवाए हों तो। उसके बाद है फिफ्टींथ नंबर पर अगर कोई कैंडिडेट अगर ऑफलाइन पेमेंट किए हों, फी जो पेमेंट किए होंगे, अगर ऑन ऑफ मैक्सिमम लोग तो ऑनलाइन ही करते हैं, अगर कुछ लोग ऑफलाइन किए होंगे तो एसबीआई में किए होंगे, एसबीआई ब्रांच से, तो वहाँ का चालान की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर पे स्लिप जो कि कंप्यूटराइज पोस्ट ऑफिस से होगा, जो पे स्लिप उसकी को लेकर के आपको जाना है। उसके बाद अगर कोई कैंडिडेट ट्रांसजेंडर है तो उसके लिए सेल्फ सर्टिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर कोई कैंडिडेट सेवेंटीथ नंबर पे है जम्मू कश्मीर के हैं तो वहाँ के, तो वहाँ के डोमिसाइल सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद एटीन्थ नंबर पे, एटीन्थ नंबर पे है क्या कि certificate of eligibility issued by the government of India as per the para 4.1, 4.1 में दिया गया है कौन से अप्लीकेबल है। मतलब कोई अगर हम लोग अगर मैक्सिमम कैंडिडेट क्या है कि इसमें इंडियन है तो उसके लिए इसकी कोई ज़रूरत है ही नहीं। अगर कोई आउटसाइडर है तो 4.1 को देख ले, लेकिन मैक्सिमम के लिए एलिजिबल ही नहीं है। उसके बाद नाइनटीन्थ नंबर पे है कोई भी डाइवोर्सी है, मतलब किसी का डाइवोर्स हो गया और अभी शादी नहीं किए हैं तो उसमें से आप लोगों को जो कॉम्पिटेंट कोर्ट से है उससे हाफ रिपीट आपको बनवा करके लेकर के जाने हैं। तो ये सब मैक्सिमम लोगों में एप्लीकेबल होता ही नहीं है। उसके बाद ट्वेंटीथ नंबर पे है जो कि death certificate of the husband, अगर कोई वाइफ है विडो हो गया है तो उसका हस्बैंड का डेथ सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पे जो कि लास्ट है वह है एक्स सर्विसमैन अगर कोई हैं और वह जो ग्रुप डी में अप्लाई करने के बाद फिर कहीं और एक्स सर्विस के नाम से कहीं और जॉब ले, ले, ले चुके हैं और उस जॉब को छोड़ के फिर ग्रुप डी में आ जाते हैं तो वहाँ से पहले तो एक्स सर्विसमैन का एनओसी लगेंगे उनको और फिर वहाँ से छोड़ के आएंगे तो वो भी उनकी एनओसी वहाँ पर इसको रिक्वायरमेंट होगी। तो बस यही 21 Document थी जो कि आपको रिक्वायरमेंट होगी। तो सभी के लिए 21 ज़रूरत नहीं है, सभी कैटेगरी के लिए अलग-अलग थी, तो उसके हिसाब से आपको अपने अपने कैटेगरी के हिसाब से लेकर के आने हैं। तो चलेंगे अब हम Annexure पे, कौन कौन से कैटेगरी के लिए कौन कौन से Annexure है तो उस Annexure को देखते हैं। तो जो है ओबीसी कैटेगरी के लिए जो Annexure, sorry SC ST category के लिए Annexure 1 है। Annexure 1 का जो फॉर्मेट है ये होना चाहिए, ये इंग्लिश और हिंदी में भी हो सकता है तो इसमें कोई दिक्कतें नहीं आएगी, लेकिन इस फॉर्मेट में ज़रूर होना चाहिए। आप लोग यहीं से हो सकता है तो इसी को प्रिंट आउट निकलवा लें और इसी पे ही बनवा लें तो ज़्यादा दिक्कतें आपको नहीं होगी। लेकिन ध्यान रखना है ये किससे बना बना है, तो या तो या तो आप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से बनवा लें या फिर जो अनुमंडल में बैठते हैं, मतलब वो तहसीलदार से नीचे नहीं होना चाहिए। तहसीलदार के रैंक से अगर ऊपर कोई भी होंगे, चाहे वो रेवेन्यू ऑफिसर हो, कोई भी होंगे, तो सबसे आप बना सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ मेंशन भी है किस किस ऑफिसर्स का चाहिए आपको, तो यहाँ से देख के आप उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। उसके बाद जो है Annexure 2 OBC के लिए है, ओबीसी का भी यही फॉर्मेट है, इंग्लिश में है तो हिंदी भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी, इस फॉर्मेट में आप बना लें। उसके बाद है Annexure two A, Annexure two A ये जो है एक डिक्लेरेशन है ओबीसी कैंडिडेट के लिए। ओबीसी कैंडिडेट इसको प्रिंट आउट करवा के यहाँ पर साइन उन करके साइन उन करके आप यहाँ से ले जा सकते हैं इस तरह के। उसके बाद है Annexure थर्ड, जो कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए है, तो इस फॉर्मेट सारा दिया हुआ है, इस फॉर्मेट के हिसाब से आप बनवा लें। उसके बाद Annexure थर्ड ए है जो कि ई बी सी कैटेगरी के लिए है, जो कि फी, फी में रिलैक्सेशन लिए होंगे तो वो सब इस तरह को निकाले और इसको बनवा ले। सारे Annexure इस नोटिफिकेशन में जो कि आया था उसी नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएंगे, उसी के हिसाब से बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो चलिए इस वीडियो को अब यहीं कंप्लीट करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर इसके अलावा भी अगर कोई आपको डाउट रह गया है तो कमेंट सेक्शन में आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।